अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जिसका अगेन यहाँ पे मैंने दो दो बार लिख दिया तो एक काट देना इसे। One person one vote one value, यहाँ पे एक चीज मैंने नहीं लिखी है, एक हो गया one person, एक हो गया one vote, और एक और ऐड कर लेना one value, ठीक है, ये ऐड कर लेना दो दो, one person one vote one value. अब एक एक करके मैं इसका मतलब समझाता हूँ, one person one vote one value का मतलब क्या होता है। पहले यहाँ लिख देता हूँ one person, ठीक है, one vote, ठीक है, one value. पहले ये मतलब समझ लेते हैं तो ये आप लोगों के लिए आसानी होगी, इसमें पहले मतलब ही समझते हैं। One person का मतलब यहाँ पर ये होता है कि हर एक व्यक्ति को वोटिंग का राइट, जैसे ये दो लोग हैं, ये तीन लोग हो गए, तो हर एक व्यक्ति को वोटिंग का राइट, तुम्हें भी वोटिंग का राइट है, तुम्हें भी वोटिंग का राइट है, तुम्हें भी वोटिंग का राइट है। ऐसा ना हो कि ग्रुप ऑफ लोगों को कह दिया जाए, जैसे तीन लोग हैं, इन तीन लोगों को कह दिया जाए कि तुम लोग केवल एक ही वोट डालोगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। तुम्हें भी वोटिंग का राइट है, तुम्हें भी वोटिंग का राइट है, तुम्हें भी वोटिंग का राइट है। तुम्हें ठीक लगता है, तुम्हें गलत लगता है, तुम्हें ठीक लगता है, तुम्हें गलत लगता है, तुम्हें ठीक लगता है, तुम्हें, तुम खुद ही चूज करो कि क्या सही है क्या गलत। ये नहीं कि तुम तीनों मिलकर चूज करो कि क्या सही है क्या गलत। ये चीज समझ में कि हर एक सिटीजन को इक्वल का राइट। जैसे मुझे राइट है, आप अभी छोटे, जब आप 18 साल से ऊपर के हो जाओगे तो आपको वोटिंग का राइट मिल जाएगा। आपके पेरेंट्स को इंडिविजुअल राइट है, मेरे पेरेंट्स को एक इंडिविजुअल राइट है, तो हर एक को अलग अलग राइट, ठीक है, हर एक को अलग अलग वोट। One vote का मतलब यहाँ पर क्या है कि जैसे हम अगर, अगर हम बात करें सोसाइटी की, तो सोसाइटी हमें अलग अलग पार्ट्स में देखने को मिलती है। कुछ सोसाइटी के अंदर हमें रिच लोग देखने को मिलते हैं, पुअर लोग देखने को भी मिलते हैं, कुछ एजुकेटेड हमें देखने को मिलते हैं, कुछ उतने एजुकेटेड नहीं, नॉन एजुकेटेड लोग भी देखने को हमें मिलते हैं, ठीक है। तो न-, तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि हर एक इंडिविजुअल को वोटिंग का राइट हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये बंदा, ये बंदा है, ये अगर रिच है तो इसको भी वोटिंग का राइट मिले, अगर ये पुअर है तो इसको भी वोटिंग का राइट मिले। ऐसा ना हो कि ये रिच है तो इसको वोटिंग का राइट दे दिया गया और ये पुअर है तो आप इसको वोटिंग का राइट नहीं दे रहे, आप इसे वोट डालने ही नहीं दे रहे। क्यों? क्योंकि तुम गरीब हो। तो ऐसा ना हो, हर एक व्यक्ति को वोट देने का अधिकार होना चाहिए। उसके जेंडर पे देखना नहीं चाहिए, वो अमीर है गरीब है, वो कितना पढ़ा लिखा है कितना पढ़ा नहीं लिखा है, ये सब नहीं देखना चाहिए। हर एक व्यक्ति को वोट देने का अधिकार होना चाहिए। अब इसके साथ वैल्यू भी एक ही होनी चाहिए, वे-, वैल्यू भी क्या होनी चाहिए, वन होनी चाहिए। One value का मतलब कि अगर इस रिच इंसान वोट डालने जा रहा है तो उसकी भी वोट की वैल्यू क्या हो, एक हो। अगर पुअर इंसान वोट डालने जा रहा है तो उसकी भी वोट की वैल्यू एक ही हो। यहाँ डिस्क्रिमिनेशन ना हो कि अगर तुम अमीर हो तो वोट डालोगे तो तुम्हारी वोट की वैल्यू बढ़ जाएगी, अगर तुम गरीब हो तो तुम्हारी वोट की वैल्यू घट जाएगी, तुम पढ़े लिखे हो तो तुम्हारी वोट की वैल्यू बढ़ जाएगी, तुम उतने पढ़े लिखे नहीं हो तो तुम्हारी वोट की वैल्यू घट जाएगी। ऐसा कुछ नहीं होता। आप कितने भी पढ़े लिखे हो, कितने भी रिच हो, हमारे देश के अंदर क्या, इंडिया के अंदर कि हर एक व्यक्ति को वोटिंग का राइट है, हर एक व्यक्ति की वोट की वैल्यू भी इक्वल ही है। अगर अंबानी वोट डालने जा रहा है तो उसकी वोट की वैल्यू भी उतनी ही जितना इस देश के अंदर जितने एक सबसे गरीब इंसान की वोट की वैल्यू है। तो इक्वेलिटी है, मतलब वोटों में क्या हमें देखने को मिलती है, इक्वेलिटी होनी चाहिए। तो इससे आप चीज तो समझ में आ गया होगा कि one person one vote one value क्या समझाने की कोशिश कर रहा होगा। नहीं समझ में आया तो एक बार दोबारा पॉज करिए, फिर समझने की कोशिश करिए। हमें यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी भी देखने को मिलती है। अब ये यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी क्या होता है, इसे मैं समझाता हूँ। ये यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी का मतलब होता है कि हर एक पर्सन को वोट मिलना चाहिए, हर एक सिटीजन इक्वल है, तो इसी वजह से हर एक को वोट मिलना चाहिए। ये यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज इस चीज को बताता है। मुझे भी वोट मिलना चाहिए, आपको भी वोट मिलना चाहिए। आप अमीर हो गरीब हो, मैं अमीर हो या गरीब हो, ये प्रोस्पेक्टिव होना ही नहीं चाहिए। आप प्रोस्पेक्टिव ये होना चाहिए कि आप देश के नागरिक हो तो आपको वोट का अधिकार मिलना चाहिए। यही कहलाता है यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी। अब यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स हैं जहाँ पे हमें ये पता चलता है कि कई देशों के अंदर ये देखने को नहीं मिलता, मतलब वोटिंग वहाँ पे लोगों को भेदभाव वोटिंग के साथ मिलता है। जैसे जैसे कि सऊदी अरेबिया के अंदर 2015 से पहले पहले 2015 से पहले पहले औरतों को वोट देने का अधिकार ही नहीं था कि औरत वोट ही नहीं डाल सकती थी। तो ये भी डिस्क्रिमिनेशन है जेंडर के बेस पर। अगर वही लड़का होता तो वोट मिल जाता, क्योंकि वो लड़की है तो उसे वोटिंग का राइट नहीं है। तो क्या देखने को मिलता है, इन डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिल रहा है। ये एस्टोनिया की बात करें तो अगर आप रशियन माइनॉरिटी से बिलोंग करते हो तो आपको बहुत ही डिफिकल्ट होता है वोटिंग का राइट मिलने का। अगर आप एस्टोनिया में रहते हो और वहाँ उन्होंने अपना कुछ सिटीजन्स रूल या उन्होंने अपने कुछ नियम कानूनी इस तरीके से बना रखे हैं कि अगर आप रशियन माइनॉरिटी हो तो आप लोगों को बहुत मुश्किल से ही वोटिंग का अधिकार मिलेगा। क्लियर? फिजी की बात करें, फिजी ने भी कुछ इस तरीके से अपना इलेक्टोरल सिस्टम बना रखा है कि अगर आप एक इंडिजीनस फिजी हो, इंडिजीनस फिजी का मतलब वहीं के ही रहने वाले हो, मतलब आपके दादा परदादा सब फिजी के ही रहे हो, तो आपकी वोट की वैल्यू ज्यादा है। अगर आप एक इंडियन फिजी हो, इंडियन फिजी का मतलब कि जिसके दादा परदादा इंडिया से बिलोंग करते थे, इंडिया से बिलोंग करते थे, यहाँ पर आके फिजी में आके रहने लगे और यहीं पे ही फिर बस गए, तो उन्हें इंडियन फिजी कहा जाता है। तो उनकी वोट की वैल्यू क्या होगी एज कंपेयर टू वहाँ के इंडिजीनियस फिजी से ज्यादा होगी। तो हमें क्या पता चला कि इंडियन फिजी की वोट की वैल्यू कम है, लेकिन इंडिजीनियस ओ सॉरी इंडियन फिजी की वोट की वैल्यू कम है, और जो इंडिजीनियस हैं, जो वहीं के रहने वाले, उनकी वोट की वैल्यू ज्यादा है। ये गलत है। हमारे देश के अंदर तो ऐसा नहीं होता। भले आप कुछ भी हो, अगर आप इंडिया के सिटीजन हो तो आपके भी वोट की वैल्यू एक ही कंसिडर किया जाएगा, जितनी वोट की वैल्यू मुझे मेरी कंसिडर की जाएगी। तो ये इंडिया के अंदर है।
तो इससे कंक्लूजन ये निकलता है कि हर एक अडल्ट सिटीजन्स को, जैसे अपने देश के अंदर 18 को अडल्ट माना जाता है कि 18 साल से ऊपर हो तो आप वोटिंग के लिए एलिजिबल हो जाते हो। किसी देश के अंदर 21 होगा, किसी के अंदर 20 होगा, अलग-अलग देश का अलग-अलग रूल है। लेकिन जितने भी हमारे देश के अंदर है कि अगर जितने भी 18 साल से ऊपर के होंगे सभी को एक वोट है, हर एक वोट की वैल्यू भी इक्वल है। ऐसा नहीं है कि अगर कोई 18 से ऊपर है तो वो रिच है तो उसकी वोट की वैल्यू अलग हो जाएगी, पुअर है तो अलग हो जाएगी। नहीं, आप इंडिया के अंदर हो, आप 18 साल के हो गए हो, वोटिंग के लिए एलिजिबल हो, तो आपके वोट की वैल्यू भी सेम रहेगी जितनी वोट की वैल्यू मेरी है। रिच हो, पुअर हो, पढ़े लिखे हो, गरीब हो, मैटर नहीं करेगा। तो इससे तो ये अपना ये वाला टॉपिक कवर होता है, ये कंप्लीट होता है।